Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सभी? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो देखिए, मैं आज बहुत ही प्यारा सा आइडिया शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ में। तो मैं पूरे के पूरे पांच आइडिया शेयर करूँगी जो कि छोटे छोटे हैं लेकिन बहुत ही ज़्यादा काम के हैं। अब देखिए, जो भी फटे टूटे कपड़े होते हैं मेरे, जो मुझे सिलने होते हैं, कुछ करना होता है उनमें, वो मैं साइड में रख देती हूँ एक किसी में भी स्टोर करके। तो ये कार्टून में फटे टूटे कपड़े हैं जो कि आप लोग के साथ मुझे शेयर करने हैं इनके ideas. अब देखिए, जो जो मुझे करना थे वो मैंने अलग निकाल लिए, जो बाकी के थे वो मैंने इसी में ही भर दिए। अब चलिए, जो हमें चाहिए वो मैंने साइड में कर लिए हैं। तो ये मैंने कपड़े निकाले हैं कुछ, जो कि आप लोगों के साथ दिखाने हैं। अब चलिए, सबसे पहला हमारा आइडिया यही है जो कि स्वेटर है। तो देखिए, अक्सर हमारे यहाँ स्वेटर होते हैं जो बच्चों के स्कूल के, वो यहाँ से ही सिलाई वगैरह वैसी होती है। तो अंदरूनी हमें ऐसी सिलाई लगानी होती है जो दिखे भी ना और सिलाई भी लग जाए। तो आपको इसके लिए क्या करना है, मैचिंग का धागा लेना है। और देखिए, चार धागा लिया है मोटा करके मैंने, ताकि सिलाई अच्छे से लग भी जाए और निकले भी ना। तो इसमें सिलाई मशीन से तो हम सिलाई लगा नहीं सकते, तो आपको इस तरीके से पीछे से इसको पकड़ना उल्टा करते हुए। अब देखिए, ये जो सिलाई है ना, यहाँ से आपको ऊपर से किनारे से स्टार्ट करना है बिल्कुल। और ये आपको ऐसे मतलब एक बार अंदर वाला पार्ट लेना है और एक बार बाहर वाला पार्ट लेना है। इससे क्या होगा ना, तो आपके पीछे की सिलाई दिखेगी ना ही अंदर की साइड में सिलाई दिखेगी। नहीं तो सिलाई दिखती है बाहर की साइड में तो अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि ये जो स्वेटर है वो वैसा है कि सिलाई ना दिखे। तो कुछ तो चीज़ें ऐसी होती हैं सिलाई दिख जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसमें धागा दिखेगा तो अच्छा नहीं लगेगा ज़्यादा। तो ये बिल्कुल मतलब ऐसा हो जाएगा कि इसमें पहले कुछ हुआ ही नहीं था, तो बिल्कुल न्यू जैसा हो जाएगा फिर से। तो देखिए, अब मैंने इसको सिल दिया और आपको इसका लुक दिखाती हूँ। तो छोटा सा आइडिया है, कोई ऐसा नहीं है। तो देखिए, बिल्कुल पता भी नहीं चल रहा है हमने ये फिर से सिला है, तो इसीलिए बस मैंने छोटा सा आइडिया आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है। अब चलिए, दूसरा आइडिया है हमारा ये। तो देखिए, अक्सर बच्चे की तो ये वाला कैप है ना, बस मैं लाई थी और बच्चे ने एक बार पहना और इसकी जो ऊपर का चमड़ी है वो निकाल दी। ऊपर का जो क्या है वो पॉम पॉम सा ऊपर का, और ये भी निकल गया सारा की सारा। अब देखिए, जो अंदर वाला था उसकी मैंने पहले सिलाई निकाल ली इस तरीके से, और इसको अब मैं इस तरीके से उल्टा करके इसके अंदर वाले पार्ट को ले लूँगी, जो सीधा वाला है उसको। अब मैं इधर से ही सिलाई लगाऊंगी, क्योंकि ऊपर से फिर से अगर निकाल भी दिया तो कोई दिक्कत नहीं रहेगी, क्योंकि हम अंदर से सिल देंगे ना तो फिर दिखेगा भी नहीं, और फिर बच्चे निकाल ही देते हैं, अब कब तक रोकेंगे बच्चों को। तो अब देखिए, एक एक करके मैं जितने भी इसमें फंदे हैं वो पहले मैं सुई धागे में पो रही हूँ। तो मैंने मोटा करके धागा ले लिया है चार लर, तो आपको दूसरी साइड से भी ध्यान रखना है कि निकले ना हमारा जो फंदा है।
तो इस तरीके से पूरे फंदे मैंने ले लिए हैं इसमें। अब देखिए इसको हमें पहले धागे को ऐसे ही पकड़े रखना है, रहने देना है और आपको ध्यान रखना है कि धागा दूसरी साइड से निकल ना जाए, आपको इतना बड़ा धागा लेना है। अब देखिए इसको पकड़ के मैं एक बार सिलाई और लगा देती हूँ, अगर कोई भी रह गया होगा इसमें हिस्सा, क्योंकि चौड़ गए हैं जो फंदे हैं वो चौड़ गए हैं, तो इसीलिए फिर चौड़ खुला खुला सा हिस्सा लगेगा। तो पहले मैंने सिलाई लगा दी और फिर इसको जो फंदे में हमने धागे को डाला उसको मैंने बराबर से इस तरीके से खींचा दोनों तरफ से और गांठ लगा दी। अब देखिए इस तरीके से मैं इसमें गांठ लगा देती हूँ इकट्ठा करके पूरे को। तो ये देखिए इस तरीके से पूरा इकट्ठा हो जाएगा। सिलाई मैंने बिल्कुल किनारे किनारे लगाई है, केवल हल्का सा दबाते हुए इसको, तो सिलाई भी नहीं दिखेगी हमारी और हमारा जो कैप है वो भी मजबूत हो जाएगा। तो मैं लाई थी और उसी दिन लगाया बच्चों ने शौक शौक में और बेकार कर दिया। तो ऐसे करते हैं बच्चे, बिल्कुल न्यू है, अब फेंका तो कोई जाता नहीं है, न्यू अब फट गया है तो कोई, और फट भी गया तो ना ही किसी को दिया जाता है फटा हुआ। तो अब वो नया है तो इसे तो अब अभी लगाएंगे ही लगाएंगे, तो फिर सही करना तो बनता है ना। अब देखिए जो ऊपर से तो हमने उसको सही कर दिया, अब इसको हम ऊपर से यहाँ से सिलाई लगा देते हैं तो ये अंदर की साइड में सिलाई आ जाएगी, बिल्कुल भी नहीं दिखेगी। तो आप भी अपने बच्चे के कैप को इस तरीके से सही कर सकते हो, क्योंकि बच्चे ऊपर से निकाल ही देते हैं और, और इसमें जो सिलाई होती है ना वो ऊपर से ही होती है, वो भी कच्ची वाली तो निकल जाती है। अब देखिए इसमें ऊपर का जो है पॉम पॉम वो लगाओ ना लगाओ कोई दिक्कत नहीं है, वैसे मैं लगा रही हूँ। अब ये निकल भी जाएगा ना तो कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि हमारी जो सिलाई है ना अब वो मजबूत हो चुकी है, वो हमने मजबूत लगा दी है, तो कोई अब दिक्कत नहीं आने वाली है। अगर निकल भी गया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उसके ऊपर इतना। अब जो पॉम पॉम है उसको मैं अच्छी तरीके से बीच सेंटर में सिल देती हूँ इसको, तो जैसा था हमारा कैप वैसा फिर से रेडी हो जाएगा। अब देखिए अंदर की साइड से मैं दो तीन सिलाई इस तरीके से लगा दूंगी इसको मजबूत करने के लिए, क्योंकि जो मार्केट की जो सिलाइयाँ आती हैं ना इतनी कच्ची आती हैं कि एक बार आप थोड़ा सा खींच दो और वो उसी से ही निकल जाती हैं, मतलब इतनी बेकार आती हैं सिलाई। और देखिए इस तरीके से अब मैंने इसको सिल दिया, बिल्कुल खींच कितना भी इसको खींच लें अभी निकलने वाला नहीं है। तो ये था हमारा बढ़िया वाला आइडिया। अब चलिए तीसरा आइडिया हमारा ये, तो अक्सर हमारे यहाँ कोई भी नाइटी वगैरह होती हैं या फिर नाइट सूट वगैरह होते हैं, कुछ तो ऐसे होते हैं जिन पर सिलाई वगैरह चल जाती है, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जिन पर सिलाई नहीं चलती है। तो वैसे मेरी जो गाउन है उस पर सिलाई चल गई है, लेकिन मैंने सोच रखा था कि ये आइडिया आप लोग के साथ शेयर करना है। वैसे मैं अपने इस गाउन पर पहली बार सिलाई चलाई है क्योंकि ज़्यादा पहनी हुई नहीं है, लेकिन इसकी जो सिलाई थी वो निकल चुकी थी। अगर आपकी सिलाई ना चले, कोई कोई कपड़ा ऐसा होता है कि नहीं चलती है, तो आपको इस तरीके से दोनों साइड में अखबार या कोई कागज़ लगाना है, दोनों साइड में लगाना है और फिर उससे आपकी जो कोई भी कैसा भी कपड़ा हो आसानी से सिलाई चल जाएगी, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और फिर जो भी आपने अखबार लगाया था या फिर कागज़ लगाया था उसे आप अलग से निकाल सकते हो। तो इस तरीके से आप सिलाई को लगा सकते हो किसी भी कपड़े पर, चाहे कैसा भी कपड़ा हो जिस पर आपकी सिलाई मशीन नहीं चल रही है उस पर आप इस तरीके से अखबार लगाइए और सिलाई लगा दीजिए। तो देख सकते हो आप हमारी सिलाई लग चुकी है। अब चलिए हमारा चौथा आइडिया है ये। तो देखिए वैसे तो हम हमारी जो पजामी होती हैं बच्चों की हम इलास्टिक डाल ही देते हैं नॉर्मल में, लेकिन कभी-कभी कोई कोई पजामी ये भी ज़्यादातर इस ये भी ऐसी पजामी है कि इनमें बहुत ही ज़्यादा कम स्पेस है, आधा इंच होता है ना, आधा इंच से भी आधा स्पेस है इसमें इलास्टिक डालने के लिए। तो उसके लिए मैंने देखिए एक टेक्निक अपनाई। थोड़ा सा आप, आपको इस तरीके से कट करना है और यहाँ से आपको सुई में ऊन डालनी है, ऊन का यूज करना है, या फिर अगर आप धागे का यूज कर रहे हो तो धागा पक्का वाला लेना है आपको, मजबूत वाला, जो कि आप खींचो तो टूटे ना धागा बीच में। अब देखिए इलास्टिक को मैंने एक तरफ से पो दिया, उसमें धागे में अच्छी तरीके से नॉट लगा देनी है ताकि आपकी नॉट भी निकले ना उसमें से। और इस तरीके से आपको सुई की मदद से इलास्टिक को डालना है और खींचते हुए डाल देना है। इस तरीके से डल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन जो कम स्पेस वाली जो इलास्टिक वो पजामी वगैरह होती है ना, उनमें बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। कुछ लोग सोचते हैं इसमें कैसे डलेगी, कुछ लोग सोचते हैं। मैं भी थोड़ा सा कंफ्यूज हो रही थी पहले तो डालने से पहले, वैसे तो मैं डाल चुकी हूँ, लेकिन जब स्टार्टिंग में मैंने डाली थी जब मैं भी बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो रही थी कि इसमें कैसे डालूँ। तो इसी तरीके से मैंने सारी अपनी जो पजामी है, सात आठ पजामी है, ये सारी की सारी में मैंने इसी तरीके से इलास्टिक डाल दी है। और जो पजामी है ना, एक आध का जो छेद है वो तो चौड़ा है, लेकिन मतलब और लेकिन ज़्यादातर सबके जो स्पेस है वो बहुत ही ज़्यादा कम है। तो मैंने ज़्यादातर सुई से ही इलास्टिक डाली है इसमें, और जिसमें ज़्यादा स्पेस है उसमें आप पिन की मदद से डाल सकते हो आसानी से। तो आप लोग को हमारा ये आइडिया अच्छा लगा होगा बहुत ही। तो देखिए सारी की सारी इलास्टिक मैंने इस तरीके से पिन की सहायता से डाल दी है। सिलाई मशीन से आप सिलाई लगा दीजिए किनारी पर, तो वो जो इलास्टिक है वो अंदर चली जाएगी। अगर आप नॉट लगाओगे ना तो वो अंदर नहीं जाएगी। अब अगला अगला आइडिया हमारा ये, तो हमारी जो ब्रा वगैरह होती हैं वो पुरानी हो जाती हैं, तो उनकी जो इलास्टिक है ना वो बिल्कुल बेकार हो जाती है पहनते पहनते समय के साथ साथ। लेकिन हम उनसे कभी कोई कुछ कुछ ऐसे होते हैं कि जिन पर ज़्यादा पैसे नहीं होते हैं, या फिर कोई भी कारण हो सकता है कि हम बाजार, कोई बाज़ार भी नहीं जा सकते हैं, कि कहीं कहीं क्या होता है कि बाज़ार दूर होता है, नहीं जा सकते हैं, कोई भी कारण आप समझ लो।
या फिर हमें सुई में ही कुछ करना है तो दो रुपये की इलास्टिक लगा के केवल आप दो रुपये की इलास्टिक लगेगी, ज़्यादा नहीं लगेगी और आप इस तरीके से इलास्टिक लगा के और अपनी ब्रा को फिर से न्यू जैसा बना सकते हो। तो देखिए, पहले मैंने नीचे की साइड में सिलाई लगा दी क्योंकि जो इसकी कमर थी ना वो बिल्कुल मतलब इलास्टिक जो है ऐसी हो गई थी, बिल्कुल स्ट्रेच नहीं रहा था उसमें। तो इस तरीके से आप इलास्टिक लगा दीजिए, आपका जो जो ब्रा है वो बिल्कुल न्यू जैसा हो जाएगा पहनने में और कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि अगर इलास्टिक बेकार हो जाती है तो फिर तो उसमें कुछ बचता ही नहीं है। अब इसी तरीके से मैंने शोल्डरों पे भी इलास्टिक को ही लगा दिया है। इस तरीके से आप अपने कप, पुराने कपड़ों को यूज दोबारा से यूज में ले सकते हो। अब देखिए, इसी तरीके से हमारे जो हुक वगैरह उनको भी आप ब्लाउज वगैरह में लगाने के या फिर इसको स्ट्रिप कमर को बढ़ाने के काम में ले सकते हो। गाइज, आज के लिए बस इतना ही। Bye bye.